हेलो बच्चों, कैसे हो सभी? उम्मीद करता हूँ सभी बच्चे बहुत अच्छे होंगे एंड हेल्दी होंगे। तो आज से हम लोग चैप्टर नंबर 17 के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस स्टार्ट कर रहे हैं। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, फिर वन बाय वन सारे क्वेश्चंस को अच्छे से समझेंगे। ओके, तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की हम लोग बात करते हैं, बुखार के समय संवातन दर। संवातन का मतलब होता है ब्रीदिंग बेटा जी, क्या होता है? ब्रीदिंग, ब्रीदिंग रेट, ठीक है। तो जब हमको बुखार हो जाता है तो ब्रीदिंग रेट के अंदर क्या इफेक्ट पड़ता है, यानी कि जो हम लोग सांस ले रहे हैं ना, जो सांस को अंदर ले रहे हैं, जो बाहर छोड़ रहे हैं, जिस इसको ये जो फिजिकल फिनोमिना होता है इसी को हम लोग ब्रीदिंग बोलते हैं। श्वसन अलग होता है, रेस्पिरेशन अलग होता है, ब्रीदिंग अलग होता है। तो ये सिर्फ और सिर्फ हमको पूछा कि ब्रीदिंग रेट के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ने वाला है। तो ऑब्वियस सी बात है, जब हमको बुखार होता है तो ब्रीदिंग रेट क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है, बढ़ जाती है, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग बात करते हैं, मनुष्य के अंदर श्वसन का प्रकार है। हमने टाइप्स ऑफ रेस्पिरेशन देखा था, लाइक गिल्स के थ्रू, ट्रैकियल के थ्रू, स्किन के थ्रू। ओके, तो काफ़ी सारे टाइप्स हम लोगों ने देखा था। हमको पूछा ओनली ह्यूमंस के अंदर जो रेस्पिरेशन का टाइप होता है वो कौन से टाइप का होता है। तो ह्यूमंस जो होते हैं वो रेस्पिरेशन के अंदर क्या यूज करते हैं, लंग्स का यूज करते हैं, लंग्स का। और लंग्स के लिए टर्म्स यूज होता है पल्मोनरी, ठीक है, पल्मो टर्म्स यूज होता है। तो ह्यूमंस के अंदर जो टाइप ऑफ रेस्पिरेशन होता है वो कौन सा होता है, पल्मोनरी रेस्पिरेशन होता है। गिल्स आपको पता है किसके अंदर होता है, फिशेस के अंदर होता है, हो, होता है, जो एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं उनके अंदर होता है। त्वचा के थ्रू जो लोअर एनिमल होते हैं, जैसे कि बात करें पोरीफेरा, सिलेंट्रेट्स, इनके अंदर स्किन के थ्रू, या फिर ऐसे बोले कि एम्फीबियंस के अंदर भी कुछ एम्फीबियंस ऐसे होते हैं जो स्किन के थ्रू रेस्पिरेशन करते हैं। जैसे कि फ्रॉग की बात करें तो वो स्किन के द्वारा भी कर सकता है, वो गिल्स के द्वारा, अगर उसका टेडपोल लार्वा हो तो वो गिल्स के थ्रू करता है। ओके, लंग्स के थ्रू भी अडल्ट करता है। तो उस कंडीशन के अंदर फ्रॉग के केस में हमको सारी चीजें याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग बात करते हैं, ध्यान से पढ़ना, ये क्वेश्चन थोड़ा बड़ा है, देखना। भिन्न जंतुओं में, यानी अलग-अलग जंतुओं की बात कर रहा है, श्वसन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर हमको विचार करना है। क्लियर है? तो पहला ऑप्शन आपको पढ़ना है, ये कथन है, तीन कथन हमको दे रखा है, तीनों कथन के बारे में हमको देखना है। भोजन में संचित ऊर्जा श्वसन के समय निर्मुक्त होती है। बिल्कुल, देखो बेटा श्वसन का मतलब क्या होता है मैं अभी आपको ये बताता हूं। श्वसन, श्वसन का मतलब होता है, देखो इसके अंदर एक तो ब्रीदिंग भी आती है, ब्रीदिंग आती है प्लस ग्लूकोज का ब्रेकडाउन, ग्लूकोज का ब्रेकडाउन है ना, ब्रेकडाउन। तो ग्लूकोज टूटता भी है, ऐसे बोले कि ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन। तो ये दोनों चीजें आती है श्वसन के अंदर, ठीक है। अब ध्यान से देखना, ब्रीदिंग तो हमने देख लिया था, सांस को अंदर लेना और बाहर छोड़ना, दैट्स it, इतना ब्रीदिंग हो गया। अब गैसेस एक्सचेंज होती है, ब्लड में जाती है, ब्लड से आपको पता है कहाँ पे जाएगी ये, कैसे कोशिकाओं के पास जाती है, और कोशिका क्या करती है, ग्लूकोज को, ग्लूकोज को उस ऑक्सीजन की उपस्थिति के अंदर ब्रेक करती है, तोड़ती है, जिससे क्या बनता है, वाटर एंड CO2 बनता है, और साथ में क्या निकलती है, एनर्जी निकलती है। ये एनर्जी किस फॉर्म में निकलती है, एटीपी के फॉर्म में। इसी एटीपी को पाने के लिए हम लोग खाना खाते हैं, हम लोग सांस लेते हैं, ऑब्वियस सी बात है ऊर्जा हमको मिलती है। क्लियर हो गया बेटा? ठीक है। तो ये जो ग्लूकोज होता है, ये ऊर्जा कहाँ पर, यानी सॉरी ग्लूकोज जो होता है वो कहाँ पर स्टोर होता है, हम जो भोजन करते हैं, संचित भोजन की बात करो या फिर जो हम लोग भोजन खाते हैं, ग्लूकोज के फॉर्म में संचित हो गया तो आपको पता है ग्लाइकोजन के फॉर्म में होता है। तो भोजन में क्या होती है, संचित ऊर्जा होती है, और ये कब निकलती है, जब, जब श्वसन हम लोग करते हैं उस दौरान ऑक्सीजन की उपस्थिति में जब इसका ब्रेकडाउन होता है तब ये निर्मुक्त होती है, तब ये बाहर रिलीज होती है। तो पहला ऑप्शन का तो ये मैंने कंक्लूजन निकाला। दूसरा ऑप्शन थोड़ा ध्यान से देखना, कोशिका के अंदर, सेल की बात कर रहा है, कोशिका के अंदर ऑक्सीजन का उपयोग करके, यानी कि ऑक्सीजन का उपयोग करके ग्लूकोज, ग्लूकोज आपको मैंने अभी आपको बताया, glucose C six H twelve O six, glucose किस में टूटता है, कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर के अंदर। देखो ये इक्वेशन हमने अभी पढ़ा है, C O two plus H two के अंदर टूटता है, साथ में क्या निकलती है, एनर्जी भी रिलीज होती है। तो ये सेकंड वाला जो कथन है वो भी सही है। थर्ड की बात करते हैं कि ऑक्सीजन की अनुपस्थिति, एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन की बात कर रहा है कि ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में भोजन का विखंडन क्या कहा जाता है, एरोबिक रेस्पिरेशन, यानी कि वायवीय। गलत हो गया बेटा ये तो। ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में तो होता है अवायवीय, क्या होता है, अवायवीय, राइट। ऑक्सीजन की एब्सेंस में तो होता है एनएरोबिक, और यहां पर इसने उल्टा बता दिया। तो इसने पूछा कि उपरोक्त कथनों में से कौन से कथन सही है, तो फर्स्ट और सेकंड वाला सही है, थर्ड वाला गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। हवा जब नासिका से निकलती है, यानी हमारा जो नेजल वाला पार्ट होता है, नेजल कैविटी वाला जो पार्ट होता है बेटा जी, यहाँ से जब एयर निकलती है तो नासिका द्वारा यानी नेजल कैविटी के अंदर किया गया कार्य, अब यहाँ से जैसे हवा गुजरती है तो इसका रोल क्या होता है, राइट। तो मैं पेन का कलर थोड़ा चेंज कर लेता हूँ। ओके, क्लियर है? ध्यान से देखना, पहला ऑप्शन ध्यान से पढ़ना, हवा को गर्म किया जाता है। ऑब्वियस सी बात है, अभी सर्दियाँ स्टार्ट हो गई, तो जब आप सांस अंदर लेते हो या फिर आप मॉर्निंग वॉक में निकलते हो, तो जब आप सांस अंदर लेते हो तो इतनी ठंडी हवा रहती है कि हमारे लंग्स तक जाते जाते ये जो नेजल कैविटी होती है उसको बॉडी टेम्परेचर के इक्वल कर देती है। तो ये बिल्कुल सही काम है, क्योंकि ठंडी हवा हम ले रहे हैं, लो टेम्परेचर की हवा ले रहे हैं, तो उसको बॉडी टेम्परेचर के इक्वल करना जरूरी है। ये कहाँ से स्टार्ट हो जाता है? इस नेजल कैविटी से स्टार्ट हो जाता है, राइट बेटा। हवा को ये मॉइस्ट किया जाता है, बिल्कुल हवा को ये थोड़ा सा नम भी करता है, ठीक है, नम बनाए, उसको नमी प्रदान करता है, थोड़ी सी मॉइस्ट हो जाती है हवा, ड्राई नहीं रहती। थर्ड की बात करें तो हवा को छाना जाता है। ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पर हेयर प्रेजेंट होते हैं बेटा। क्या प्रेजेंट होते हैं यहाँ पर? हेयर। ये क्या रोल अदा करते हैं? एक्चुअली मान लो बाहर आ, हवा के अंदर बहुत सारे डस्ट पार्टिकल्स प्रेजेंट होते हैं, तो ये क्या करेगा, इन धूल के कणों को हमारे अंदर जाने से रोकता है। तो याद रखना इसके क्या-क्या कार्य हो गया, सभी कार्य इसके सही है, राइट बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो निम्न में से कौन सा भाग ग्रसनी से संबंधित नहीं है? ग्रसनी किसको बोलते हैं हम लोग? फेरिंग्स को। तो फेरिंग्स के तीन पार्ट होते हैं, कौन-कौन से? नेजोफेरिंग्स, ठीक है, ओरोफेरिंग्स और लैरिंगोफेरिंग्स। तीन पार्ट होते हैं ग्रसनी के। नासाग्रसनी, ये भी फेरिंग्स का पार्ट है। मुख गुह्य जिसको हम लोग ओरोग्रसनी बोलते हैं, ये भी सही है। कंठग्रसनी जिसको हम लोग लैरिंगो फेरिंग्स बोलते हैं, ये भी सही है। ट्रेकिया, ये इसका पार्ट नहीं है, ट्रेकिया इसका पार्ट नहीं है। तीन इसके पार्ट होते हैं, तीनों को यहाँ पर हिंदी में लिखा हुआ है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? फोर्थ ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो मनुष्य में आवाज हम जो बोल रहे हैं वो किसके द्वारा उत्पन्न की जाती है? मनुष्य की बात कर रहा है। मैंने आपको दो चीजें पढ़ाई थी, एक तो पक्षियों के अंदर और एक मनुष्य के अंदर। पक्षी के अंदर जो साउंड बॉक्स होता है उसको हम लोग बोलते हैं सीरिंग्स। नोट करना बेटा इसको, वापस से आप भूल ना जाओ, इसलिए सीरिंग्स बोलते हैं। और मनुष्य के अंदर जो साउंड बॉक्स होता है उसको हम लोग बोलते हैं लैरिंग्स। क्या बोलते हैं उसको हम लोग? लैरिंग्स बोलते हैं। क्लियर हो गया इतना? ओके। तो मनुष्य के अंदर तो होता है लैरिंग्स जिसको हम लोग साउंड बॉक्स बोलते हैं, और सेरिंग्स भी आपको याद रखना है ये किसमें प्रेजेंट होता है, ये बर्ड्स के अंदर होता है। बर्ड्स सुबह सुबह चहचहाते हैं तो याद रखना उनके अंदर साउंड बॉक्स कौन सा है, सेरिंग्स होता है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें ऑक्सीजन फेफड़ों में अंततः पहुँचती है, यानी जब हम लोग ऑक्सीजन की बात करें या नॉर्मली जो गैसेस की बात करें तो वो लास्ट के अंदर अंततः लंग्स के अंदर कहाँ तक पहुँचती है। तो लंग्स की आपको मैंने ट्रैकियल ट्री पूरा बताया था, ठीक है, एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल्स, नेजल कैविटी, फिर इंटरनल नॉस्ट्रिल्स, फिर फेरिंग्स, फिर लैरिंग्स आ गया, ब्रोंकाइस आ गया, प्राइमरी सेकेंडरी टर्सरी ब्रोंकस आ गया, टर्मिनल, इस तरह से लास्ट तक जो पहुँचता है वो होता है एल्वियोली, जिसको हम लोग बोलते हैं कुपिका। राइट, सिंपल क्वेश्चन है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो निम्न कथनों पर विचार कीजिए। चलिए बेटा विचार करते हैं, ध्यान से पढ़ना, दो कथन हमको दे रखा है और दोनों को हम लोग ध्यान से पढ़ते हैं। फेफड़ों की सुरक्षा हेतु उनके प्लूरा, प्लूरा नामक आवरण पाया जाता है। बिल्कुल, प्लूरा शब्द हमारे लंग से रिलेटेड है, ठीक है। फेफड़ों के बाहर जो इस तरह से, जैसे मैं आपको लंग्स बना के दिखाऊं तो इस तरह से लंग्स है, ओके, और इनके बाहर एक प्रोटेक्टिव लेयर होती है, एक सुरक्षात्मक आवरण जिसको हम लोग कह सकते हैं पाया जाता है। इस आवरण को हम लोग बोलते हैं प्लूरा। इस आवरण को हम लोग क्या बोलते हैं? प्लूरा बोलते हैं। और इसके अंदर द्रव भरा रहता है, इसको हम लोग बोलते हैं प्लूरल फ्लूइड बोलते हैं, प्लूरल द्रव बोलते हैं, राइट। तो ये आपको याद रखना है, यानी कि पहला जो स्टेटमेंट है वो करेक्ट है। सेकंड बात करते हैं, एम्फाइसीमा फेफड़ों से संबंधित डिजीज है। बिल्कुल बेटा करेक्ट बात है। एम्फाइसीमा जब हम लोग एनसीईआरटी के अंदर लास्ट में पढ़ते हैं कुछ डिजीज, ठीक है, रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स हम लोग पढ़ते हैं, तो उसके अंदर हम एम्फाइसीमा डिजीज भी पढ़ते हैं। ये किससे रिलेटेड होती है? हमारे लंग्स से रिलेटेड होती है। तो दोनों ही कथन क्या है? सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो असत्य कथन हमको बताना है, ठीक है, इनकरेक्ट हमको स्टेटमेंट पूछा इसने। पहला बात करें तो श्वसन में यानी कि रेस्पिरेशन की बात करें तो सर्वाधिक नाइट्रोजन गैस ली जाती है। देखो बेटा, ऐसा तो है नहीं कि हमारा बॉडी इतना एडवांस काम करता है कि जितने भी गैसेस होती है उनको छांट छांट के हम लोग बाहर छोड़ दें और सिर्फ ऑक्सीजन होता है उसी को हम अंदर लें, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लेते तो हम लोग सारी गैसेस होती है, लेकिन ब्लड के अंदर ऑक्सीजन ज़्यादा बाइंड होती है, राइट। इसलिए सर्वाधिक जो गैसेस रहती है एनवायरनमेंट के अंदर वो ही ज़्यादा जाएगी हमारे लंग्स तक। उसके बाद का अलग है कि ब्लड के अंदर कौन सी गैस मिक्स होती है। तो कौन सी गैस ज़्यादा है एनवायरनमेंट के अंदर आपको भी पता है, नाइट्रोजन गैस सर्वाधिक होती है, तो लंग्स तक भी आपको पता है नाइट्रोजन गैस ही अंदर जाती है। तो पहला स्टेटमेंट सही है।
सेकंड बात करें, ब्रीदिंग क्रिया में ऊर्जा का उत्पादन होता है। नहीं बेटा, ब्रीदिंग तो एक फिजिकल फिनोमिना है जिसमें गैसों का अंदर लिया जाता है और गैसों को बाहर छोड़ा जाता है, बस इसी को ही हम लोग ब्रीदिंग बोलते हैं। तो ये तो गलत हो गया। तो याद रखना इसमें से ए तो सही है और बी गलत है, यानी कि सी ऑप्शन इसका राइट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग बात करें तो मानव में फेफड़े विभक्त होते हैं। अगर फेफड़ों को हम लोग ध्यान से देखें तो अगर मैं आपको लंग्स की स्ट्रक्चर बना के आपको बताऊं, राइट और लेफ्ट लंग्स के अंदर बेटा जी ध्यान से देखना, इधर वाला जो लंग्स होता है ये होता है राइट लंग्स, ये राइट लंग है, और ये वाला कौन सा होता है, लेफ्ट लंग्स होता है, राइट। ओके, तो यहां से ट्रेकियल ट्री गुजरता है और लंग्स के अंदर इंटर होता है प्राइमरी ब्रोंकस से। अब राइट वाला जो लंग होता है बेटा जी, इसके अंदर तीन लोब्स प्रेजेंट होती है इस तरह से, और लेफ्ट वाले के अंदर सिर्फ दो ही लोब्स होती है। देखो एक लोब, दो लोब और तीन लोब्स, और लेफ्ट वाले के अंदर सिर्फ दो ही लोब पाई जाती है। तो जब मैंने आपको लंग्स पढ़ाया था, फेफड़ों के बारे में आपको जब मैंने बताया था, तो काफ़ी अच्छे से मैंने इसको एक्सप्लेन भी किया था। ओके, कौन-कौन सी ये जो खांच आपको नज़र आ रही है, इसका नाम भी बेटा मैंने आपको बताया था, ठीक है। तो राइट लंग्स के अंदर कितनी होती है, यानी दाएं वाला जो फेफड़ा होता है उसमें तो तीन पालियां होती है और बाएं वाले में कितनी होती है, दो पालियां होती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका, फर्स्ट ऑप्शन राइट हो गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर इलेवन, श्वसन तंत्र यानी कि रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंदर जो श्वसनीय भाग होता है वो उपस्थित होता है, श्वसनीय भाग उपस्थित होता है। बेटा देखो काफी सारे पार्ट होते हैं, हमने दो पार्ट देखे थे, ऑब्वियस सी बात है, जिसके अंदर श्वसनीय भाग हमको पूछा है। एक तो कंडक्टिंग पार्ट होता है, एक होता है रेस्पिरेटरी पार्ट होता है। कंडक्टिंग यानी जो सिर्फ चालन का काम करता है, वहां पर गैसों का आदान प्रदान उसमें नहीं होता, लेकिन श्वसनीय भाग होता है उसमें गैसों का आदान प्रदान होता है, राइट। तो याद रखना गैसों का आदान प्रदान कहाँ पर होता है, मोस्टली कोपिका के अंदर होता है। तो राइट आंसर क्या, क्या हो जाएगा इसका, बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। किसके शिथिलन, शिथिलन यानी कि रिलैक्सेशन, ओके, किसके शिथिलन से वायु फेफड़ों से बाहर निकलती है? बेटा शिथिलन से पूछा है ना, किसके शिथिलन से वायु फेफड़ों से बाहर निकलती है। तो ये कॉन्सेप्ट थोड़ा आप समझना, ठीक है। तो मैं यहाँ पर, अ, फिर से लंग्स बना रहा हूँ, ध्यान से समझना बेटा जी।
देखो, हमको वायु को लंग्स से बाहर निकालना, बाहर निकालने का मतलब इसका यानी लंग्स का जो प्रेशर होता है वो हमको बढ़ाना पड़ेगा, तभी तो प्रेशर ज़्यादा होगा। तो यहाँ पर प्रेशर अगर कम होगा तो ज़्यादा से कम की तरफ हवा बाहर निकलती है। अब प्रेशर को बढ़ाने के लिए बेटा, प्रेशर को बढ़ाने के लिए फेफड़ों का आयतन हमको कम करना पड़ेगा। जैसे आयतन कम होगा तो ऑब्वियस सी बात है दाब बढ़ जाएगा, ठीक है। अब फेफड़ों के नीचे की तरफ लगा होता है एक डोम आकार का, क्या लगा होता है, डायफ्राम लगा होता है, ठीक है। अब देखो डायफ्राम की खास बात क्या है, मैं वो आपको बता रहा हूं। डायफ्राम, डायफ्राम जो होता है वो डोम शेप्ड होता है, गुंबद आकार का होता है। जब ये इस अवस्था में होता है तब ये होता है शिथिल अवस्था, रिलैक्स स्टेज, शिथिल अवस्था। फोकस करना इस चीज को, शिथिल अवस्था। जब इसमें संकुचन होता है, संकुचन होता है तब ये फ्लैट हो जाता है इस तरह से। क्या हो जाता है, तब ये फ्लैट हो जाता है, चपटा हो जाता है। इसको फोकस करते हुए समझना, यानी जब ये शिथिल होता है तब तो ये डोम शेप्ड होता है, ऐसे गुंबद आकार का होता है, और जब ये संकुचित होता है तब ये सीधा हो जाता है, देखो ये फ्लैट हो जाता है। अब इसका हमको आयतन कम करना है तो ये डोम शेप में होना आवश्यक है, डोम शेप में इस तरह से, यानी कि मान लो अगर पहले ये चपटा था तो अब ये पहले जिस स्थिति में आने की कोशिश करेगा, जैसे ये डोम शेप हो जाएगा, अंदर की तरफ धसेगा, तो वॉल्यूम क्या होगा, कम होगा। जैसे वॉल्यूम कम होगा तो प्रेशर बढ़ेगा, प्रेशर बढ़ेगा तो हवा बाहर आएगी। तो हमको करना क्या है, किसके रिलैक्सेशन से, तो बेटा डायफ्राम जब शिथिल होता है तो याद रखना आयतन कम होगा फेफड़ों का, जब आयतन कम होगा फेफड़ों का तो दाब बढ़ेगा फेफड़ों का, और जब प्रेशर बढ़ता है तो बाहर की तरफ हवा फेंक दी जाती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, श्वास नली बनी होती है। बेटा ट्रेकिया जो होता है वो क्या हड्डियों की बनी होती है? नहीं। ट्रेकिया किसकी बनी होती है, श्वास नली किसकी बनी होती है? याद रखना ये कार्टिलेज की बनी होती है। कार्टिलेज को हिंदी में बोलते हैं उपास्थि। तो जो श्वास नली होती है वो उपास्थि की बनी होती है। मनुष्य में ट्रेकियल छल्लों की संख्या कितनी होती है? देखो बेटा, जो हमारी ट्रेकिया होती है, जो हमारी ट्रेकिया होती है इसके अंदर इस तरह से सी आकार के छल्ले पाए जाते हैं, सी आकार के छल्ले पाए जाते हैं, सी शेप के। ये जो छल्ले होते हैं वो हाइलिन कार्टिलेज के बने होते हैं, हाइलिन कार्टिलेज, ठीक है। अब और भी इसमें क्वेश्चन बनता है अच्छे से। मान लो कि आ, मैं यहाँ पर आपको स्ट्रक्चर बना के बता देता हूँ थोड़ा सा, एक सेकेंड, ताकि आपको और भी अच्छे तरीके से ये समझ में आए।
ठीक है, ध्यान से समझना। और ओके, थोड़ा समझने की इसको कोशिश करना, ध्यान से देखना। तो जो सी आकार के छल्ले, देखो ये फ्रंट वाला इधर वाला, यानी कि ये सामने का हिस्सा इधर से है, तो इधर से अगर आप देखोगे तो जो आकार सी आकार के छल्ले होते हैं वो इस तरह से होते हैं, इस तरह से, यानी कि सामने से तो कंप्लीट होते हैं और पीछे की साइड क्या होते हैं, इनकम्प्लीट होते हैं, इस तरह से होते हैं। समझ रहे हो मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं? क्लियर हुआ? तो सामने से तो ये कंप्लीट होते हैं सी आकार के छल्ले, और पीछे की साइड यानी कि डॉर्सल साइड जो होते हैं वो इनकम्प्लीट होते हैं। तो कई बार क्वेश्चन पूछ भी लिया जाता है कि सी आकार के छल्ले कौन सी साइड इनकम्प्लीट होते हैं, तो याद रखना डॉर्सल साइड इनकम्प्लीट होते हैं। अगर इनकी संख्या की बात करें तो इनकी जो संख्या होती है वो 16 से 20 होती है मनुष्य के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग बात करें तो स्तनियों यानी कि स्तनधारी के अंदर डायफ्राम का मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या है? देखो अत्यंत महत्वपूर्ण काम क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन हमको पूछा डायफ्राम का। देखो बेटा डायफ्राम जो होता है वो सिंगल याद रखना ओनली एंड ओनली ब्रीदिंग में हेल्प करता है, हवा को बाहर छोड़ना, हवा को अंदर लेना, क्योंकि वो हमारे लंग्स का वॉल्यूम चेंज करता है, उनका आयतन वो चेंज कर सकता है। तो याद रखना वो संवातन में हेल्प करता है, ब्रीदिंग के अंदर वो हेल्प करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग बात करें तो गैसों का आदान प्रदान, एक्सचेंज ऑफ गैसेस की बात कर रहा है ये, ठीक है, गैसों का आदान प्रदान की बात करा तो वायु कुपिकाओं तथा रक्त केशिकाओं के मध्य होता है, बिल्कुल बिल्कुल होता है बेटा, क्योंकि लंग्स के अंदर आपको पता है, सपोज करना ये लंग्स है एंड यहाँ पर छोटी छोटी कैपिलरीज आती है और यहाँ से वापस से जाती है, तो ये कैपिलरीज के अंदर बेटा जी याद रखना ऑक्सीजन इनके अंदर ऐड होता है, यानी कि इनके अंदर आता है, और CO2 जो रहता है वो इन लंग्स के अंदर चला जाता है, एक्सचेंज ऑफ गैसेस। तो किसके थ्रू होता है याद रखना, एक तो कुपिका होती है, उसके बाद इसकी जो, अच्छा यहाँ पर देखो श्वसन झिल्ली का भी निर्माण होता है, ठीक है, रेस्पिरेटरी मेम्ब्रेन का भी फॉर्मेशन होता है, ये भी मैंने आपको बताया था। कौन कौन करता है, एक तो कुपिका की झिल्ली करती है, दूसरी यहाँ पर बेसमेंट मेम्ब्रेन होती है, तीसरी जो होती है वो केशिका की एंडोथीलियम लेयर होती है। तीनों मिलकर आपको पता है रेस्पिरेटरी मेम्ब्रेन का निर्माण करती है। जितनी पतली ये झिल्ली होती है रेस्पिरेशन के अंदर उतना ही फायदा होता है, उतना ही फास्ट रेस्पिरेशन होता है, सॉरी उतना ही फास्ट एक्सचेंज होता है, राइट। ओके, तो पहला ऑप्शन करेक्ट है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। वायु कुपिका और रक्त केशिका के मध्य एक्सचेंज होता है, राइट बात है।
रक्त तथा ऊतकों के मध्य, अच्छा बिल्कुल करेक्ट बात है, क्योंकि यहाँ पर मान लो इस ब्लड के अंदर ऑक्सीजन ऐड हो गया, ऑक्सीजन कभी ना कभी तो उस पार्ट की तरफ भी जाएगा जहाँ पर ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है। ऑब्वियस सी बात है, हमारी बॉडी की हर एक उस सेल को, हर एक उस कोशिका को ऑक्सीजन चाहिए जिसको ऊर्जा की आवश्यकता है, क्योंकि ऑक्सीजन मिलेगा तभी तो वो एरोबिक रेस्पिरेशन कर पाएगा, वायवीय श्वसन कर पाएगा। ऑक्सीजन की उपस्थिति में वो ग्लूकोज को तोड़ेगा और ऊर्जा बनाएगा, राइट बेटा। तो ये ऑक्सीजन वहाँ तक भी जाता है, टिश्यू के पास भी जाता है। अब टिश्यू के अंदर जाएगा तो ऑब्वियस सी बात है केशिका के अंदर वहाँ पर भी आदान प्रदान होता है। अब यहाँ पर क्या हो गया, टिश्यू आ गया, तो यहाँ पर भी ब्लड और टिश्यू के मध्य गैसेस का एक्सचेंज होता है, बिल्कुल सही बात है। किसके द्वारा होता है ये एक्सचेंज? डिफ्यूजन के द्वारा, सिंपल डिफ्यूजन जिसको हम लोग विसरण बोलते हैं। विसरण के अंदर आपको याद रखना है ये अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की तरफ मूवमेंट होता है किसी भी गैसेस का, किसी भी पदार्थों का, जिसमें किसी भी प्रकार की ऊर्जा की आवश्यकता नहीं होती है, यहाँ पर एटीपी खर्च नहीं होती है। तो राइट आंसर हमको राइट ऑप्शन पूछा है तो फोर्थ इसका ऑप्शन राइट हो जाएगा, क्योंकि तीनों ही जो कथन है वो करेक्ट है गैसेस एक्सचेंज के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बेटा हम लोग बात करें तो कौन सा एक फेफड़ों की सुरक्षा करता है, इनमें से कौन है जो हमारे जो लंग्स होते हैं उनको प्रोटेक्शन देने का काम करता है? देखो बेटा हमारे जो लंग्स होते हैं, मैं आपको बताऊं, एक सेकेंड ध्यान से देखना। हाँ इस बार थोड़ा डायग्राम डेंजर वाला सा बन गया, समझ जाना थोड़ा आप, ठीक है। तो हमारे लंग्स मान लो यहाँ पर हमारे लंग्स है, सपोज करना यहाँ पर हमारे लंग्स है, समझना बेटा ध्यान से इसको, ठीक है। अब इन लंग्स का सुरक्षा कौन कर रहा है, ध्यान से देखना, पीछे तो आ जाएगी हमारी स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है, सॉरी पीछे तो क्या आ जाएगी हमारी क्या, वर्टिब्रल कॉलम आ गई है ना, पीछे रीढ़ की हड्डी जिसको बोलते हैं कशेरुक दंड, वर्टिब्रल कॉलम। उसके सामने की बात करें तो सामने आती है स्टर्नम, यहाँ पर एक बोन होती है जिसको हम लोग ब्रेस्ट बोन बोलते हैं, उसको क्या बोलते हैं हम लोग, स्टर्नम बोलते हैं। अब यहाँ से रिब्स निकलती है इस तरह से, इधर आके जुड़ती है, ठीक है, पसलियाँ आती है इधर आके जुड़ती जाती है। सात पसलियाँ आती है वो तो ट्रियो होती है, सात जोड़ी। आठवीं नौवीं दसवीं जो होती है वो सातवीं पे जुड़ती है तो उनको हम लोग फॉल्स बोलते हैं। और ग्यारहवीं बारहवीं होती है वो हवा में रहती है, उनको हम लोग फ्लोटिंग बोलते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, देखो रिब्स भी हेल्प कर रही है और कशेरुक दंड जिसको हम लोग वर्टिब्रल कॉलम बोलते हैं वो भी प्रोटेक्ट कर रहा है, और स्टर्नम तो एक्चुअली कर ही रहा है। तो फोर्थ ऑप्शन इसके राइट हो जाएगा, करेक्ट है बेटा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो श्वसन यानी कि रेस्पिरेशन जो होता है वो किस प्रकार की क्रिया है? देखो बेटा, रेस्पिरेशन के अंदर मैंने आपको बता दिया है, इसके अंदर गैसों का आदान प्रदान होता है। तो गैसों का जो एक्सचेंज होता है वो एक प्रकार की भौतिक प्रक्रिया है, क्योंकि यहाँ पर उच्च दाब से निम्न दाब या फिर उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की तरफ पदार्थों का गमन हो रहा है। चलो ये तो पता चल गया कि हाँ भौतिक प्रक्रिया तो है, साथ में हम लोग सांस ले रहे हैं, बाहर छोड़ रहे हैं, एक फिजिकल फिनोमिना भी हो रहा है पूरा। केमिकल की बात करें तो जो गैसेस के कारण आपको पता है बॉन्ड ब्रेक होते हैं श्वसन के अंदर, और क्या होता है आपको पता है ना, कोशिका के अंदर ब्रेक होता है, भोजन ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होता है, उसका ऑक्सीडेशन होता है जिससे ऊर्जा बनती है। तो यहाँ पर बॉन्ड टूट रहे हैं और बॉन्ड बन भी रहे हैं, ऑब्वियस सी बात है। तो ये एक प्रकार का केमिकल फिनोमिना भी है, केमिकल प्रोसेस भी है। तो इसको हम लोग बोलते हैं भौतिक रासायनिक क्रिया, ठीक है, फिजियोकेमिकल प्रोसेस एक्चुअली इसको हम लोग बोलते हैं। किसको? श्वसन को। अगर आपसे पूछे कि श्वासन यानी कि ब्रीदिंग किस प्रकार की क्रिया है, तब आपको ओनली भौतिक प्रक्रिया को ही टिक करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, कंठ, जिसको हम लोग साउंड बॉक्स बोलते हैं अपना, किसका रूपांतरित भाग है? अगर आप अपने एनसीईआरटी के अंदर वो डायग्राम देखोगे फर्स्ट वाला, तो इस तरह से आप देखोगे कि ये क्या है बेटा, ये हमारी श्वास नली है, है ना, श्वास नली। तो इस श्वास नली के ऊपर आप इस तरह से देखोगे, यहाँ पर एक मॉडिफिकेशन सा निकला रहता है, एक रूपांतरित पार्ट रहता है जो इसी का ही रहता है। इसी को तो हम लोग कंठ बोलते हैं। यहाँ पर वहाँ पर लिखा हुआ भी है, आप एनसीईआरटी में देखना। तो ये किसका रूपांतरित भाग है बेटा, याद रखना ये श्वास नली का ही रूपांतरित भाग होता है, ट्रेकिया का ये मॉडिफिकेशन पार्ट है। इतना क्लियर हो गया? ओके, ट्वेंटी नंबर की <coughs> सॉरी बच्चों, ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन की बेटा हम लोग बात करें तो वक्षीय गुहा किसके संकुचन से बड़ी होती है? जो हमारा थोरेसिक कैविटी होती है, वक्षीय गुहा की बात करें तो किसके संकुचन से बड़ी होती है? देखो चलते हैं वापस से डायफ्राम के अंदर, और मैं आपको पहले लंग्स बना के थोड़ा सा बता देता हूं। ये दो हमारे लंग्स होते हैं, समझना। यहां पर क्या प्रेजेंट होता है, देखो बड़ी करना है इसको, है ना, इसका आयतन बड़ा करना है। तो डायफ्राम जो होता है वो इस तरह से डोम शेप में होता है, गुंबद आकार का होता है। अगर अच्छा ये कौन सी अवस्था में, ये शिथिल अवस्था में इस टाइम शिथिल अवस्था में अगर मैं इसको संकुचित कर देता हूं तो ये क्या आ जाएगा, फ्लैट हो जाएगा, यहां तक आ जाएगा इस तरह से संकुचित होकर।
संकुचन हो जाएगा इसमें। तो यही तो पूछा है कि वक्षीय गुहा यानी कि जो थोरेसिक कैविटी होती है वो किसके कॉन्ट्रैक्शन से, किसके संकुचन से बड़ी होती है, यानी उसका वॉल्यूम जो होता है वो बढ़ जाता है। तो डायफ्राम के संकुचन के कारण हमारी जो थोरेसिक कैविटी होती है उसमें वॉल्यूम इंक्रीज हो जाता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? सेकंड ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा।
ट्रेकिया के अंदर उपस्थित उपास्थिल छल्ले यानी कार्टिलेज के जो छल्ले बने होते हैं वो किस तरफ से ओपन होते हैं यानी कि खुले होते हैं। आपने देखा होगा जब मैंने आप लोगों को ये कंप्लीट ट्रेकिया वाला सिस्टम पढ़ाया था तो यहाँ पर इनके अंदर हाइलिन कार्टिलेज के सी शेप के इस प्रकार से छल्ले लगे होते हैं। अगर ये सामने वाला पोर्शन हो, अगर ये माउथ वाला पोर्शन, अगर मैं इसके स्ट्रक्चर बना के आप लोगों को दिखाता हूँ तो वो इस प्रकार से होती है, ठीक है, ओके। आ, समझ लेना, डायग्राम पे ज़्यादा ना जाइए, ठीक है, इस तरह से होती है। तो ये है सामने वाला पार्ट। अब जो हाइलिन कार्टिलेज के सी शेप के जो छल्ले होते हैं, रिंग्स जो होती है बेटा, वो यहाँ पर ट्रेकिया से स्टार्ट हो जाती है, यहाँ पर लगे होते हैं इस तरह से। तो हमको पूछा है कि ओपन किस साइड होते हैं, तो ओपन जो होते हैं वो बैक साइड ओपन होते हैं, पीछे की साइड। इसको हम लोग बोलते हैं डोर्सल साइड। क्या बोलते हैं? Dorsal side. Dorsal को हम लोग हिंदी में बोलते हैं पृष्ठ सतह, पृष्ठ। तो याद रखना सी शेप के जो हाइलिन कार्टिलेज के छल्ले होते हैं उनकी संख्या भी याद रखना 16 से 20 इनकी संख्या होती है, जो कि हाइलिन कार्टिलेज के बने होते हैं। किधर ये ओपन रहते हैं पार्शियल, तो याद रखना ये पृष्ठ सतह के ऊपर ये ओपन रहते हैं। क्लियर इतना? नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग बात करते हैं वायु कोश। वायु कोश का मतलब होता है एल्वियोली, कुप्पिका जिसको बोलते हैं। तो वायु कोश की भित्ति यानी कुप्पिका की जो मेम्ब्रेन होती है, भित्ति जो होती है वो किसकी बनी होती है? देखो याद रखना एल्वियोली की मेम्ब्रेन जितनी थिन होती है, जितनी पतली होती है, रेस्पिरेशन उतना ही फास्ट होता है, एक्सचेंज ऑफ गैसेस उतना ही तीव्र होता है, ठीक है। क्योंकि रेस्पिरेटरी मेम्ब्रेन, जैसे कि आपको पता है रेस्पिरेटरी मेम्ब्रेन के अंदर क्या-क्या आते हैं, एल्वियोली की मेम्ब्रेन आती है, ठीक है, बेसमेंट मेम्ब्रेन आती है, ओके, और साथ में एंडोथीलियम आती है, है ना, जो कि ब्लड कैपिलरीज की आती है। ये तीनों मेम्ब्रेन मिलकर श्वसन झिल्ली, जिसको हम लोग रेस्पिरेटरी मेम्ब्रेन बोलते हैं, उसका फॉर्मेशन ये करते हैं। तो जितनी थिन, जितनी पतली ये रेस्पिरेटरी मेम्ब्रेन बनती है, एक्सचेंज ऑफ गैसेस उतना ही रैपिडली होता है। तो हमको पूछा है कि एल्वियोली की भित्ति किसकी बनी होती है, इसका मतलब ये कौन से टिश्यू की बनी होती है। याद रखना ये जितनी पतली, अब सबसे थिनेस्ट जो मेम्ब्रेन होती है वो होती है सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियम की। इसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं सरल शल की उपकला बोलते हैं हम लोग, राइट। तो याद रखना सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियम की इसकी भित्ति बनी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बेटा हम लोग बात करें तो बाह्य श्वसन का अर्थ, बाह्य श्वसन यानी कि हवा को बाहर निकालना, गैसीय विनिमय होता है। तो बाह्य श्वसन के अंदर जो गैसेस एक्सचेंज होने वाला वो कौन-कौन से माध्यम में होने वाला है, ध्यान से देखना। नॉर्मल सी बात है, अगर मैं रेस्पिरेटरी ट्रैक की बात करता हूं तो देखो बाहर वायुमंडल, बाहर तो क्या वायुमंडल, और अंदर जाता है तो आपको पता है यहां पर लगे होते हैं हमारे लंग्स लगे होते हैं। क्या लगे होते हैं? लंग्स लगे होते हैं। तो वायुमंडल से हवा सीधा कहां पे जाती है? हमारे लंग्स के अंदर जाती है, और लंग्स से जो वायु होती है वो कहां पे जाती है? सीधा बाहर। इसी को हम लोग संवातन भी बोलते हैं, है ना, एक्सचेंज ऑफ गैसेस जो कि वायुमंडल से हो रहा है। ये जो एक्सचेंज ऑफ गैसेस होता है वो वायु दाब के कारण होता है। किसके कारण होता है? वायु दाब के कारण होता है। और वायु दाब उत्पन्न होता है आयतन के कारण, आयतन के कारण, राइट। तो बाह्य श्वसन का अर्थ हमको पूछा तो याद रखना गैसीय विनिमय जो होता है, गैसेस एक्शन जो होती है वो वायुमंडल की वायु और लंग्स के बीच में होता है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग बात करते हैं, मानव फेफड़ों में उपस्थित कुपिकाओं की संख्या होती है। एल्वियोलिस के नंबर हमको पूछा है मानव फेफड़ों के अंदर। दोनों फेफड़ों की बात करें हम लोग, दोनों लंग्स के अंदर नंबर ऑफ एल्वियोलिस कितनी होती है, कुपिकाओं की संख्या कितनी होती है, डायरेक्टली आपको याद रखना है 300 टू 400 मिलियन होती है। 300 से 400 मिलियन एल्वियोली के नंबर होते हैं बोथ ऑफ लंग्स। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बेटा हम लोग बात करते हैं। तो लंग्स के अंदर फेफड़ों की कुपिकाओं में गैसीय विनिमय किससे होता है? बहुत सारे मेथड होते हैं एक्सचेंज ऑफ गैसेस के या फिर किसी पदार्थ के, ठीक है। तो कुपिका के अंदर गैसों का विनिमय यानी कि एक्सचेंज ऑफ गैसेस जो होता है वो कौन से माध्यम के द्वारा होता है? वो होता है बेटा जी सिंपल डिफ्यूजन। वो क्या होता है? सिंपल डिफ्यूजन के कारण होता है ना, सिंपल डिफ्यूजन जिसको हिंदी में बोलते हैं सामान्य विसरण। डिफ्यूजन के अंदर आपको पता है एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती नहीं है, higher concentration to lower concentration किसी भी पदार्थ किसी भी गैसों का परिवहन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बेटा हम लोग बात करते हैं कि वायु कोशों के बाह्य सतह पर किसका जाल फैला होता है। सपोज करना मान लो ये एक एल्वियोली है, ये क्या है? एक कुपिका है, ये क्या है?
कुपिका है, एल्वियोली है। तो हमारे एनसीईआरटी के अंदर भी एक डायग्राम दे रखा है सिंगल एल्वियोली का, और उसके बाहर से निकल रही है केशिकाएं। क्या जा रही है इसके बाहर से? केशिका जा रही है। हालांकि ये काफी बड़ा मैंने बनाया, ये काफी छोटे-छोटे होते हैं, थिनेस्ट होते हैं। अब देखो एल्वियोली के अंदर की जो मेम्ब्रेन होती है या इसकी भित्ति जो होती है वो सरल सल्की उपकला की बनी होती है, बीच के अंदर बेसमेंट मेम्ब्रेन होते हैं, और ये जो होती है केशिकाएं होती है, ब्लड कैपिलरीज का जाल इनके बाहर बिछा रहता है। क्लियर है? तो ब्लड कैपिलरीज की जो वॉल होती है, भित्ति होती है, उसको हम लोग एंडोथीलियम बोलते हैं। तो क्वेश्चन में पूछा क्या है कि किसका जाल फैला होता है बाहर, तो बाहर जो जाल होता है वो ब्लड कैपिलरीज का होता है, रक्त केशिकाओं का जाल होता है एल्वियोलीज के चारों तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो लंग्स में यानी फेफड़ों के अंदर ऑक्सीजन अंततः कहां पहुंचती है? एटलीस्ट जो ऑक्सीजन होती है लंग्स में वो कहां तक पहुंचती है? नॉर्मली हम लोग देखते हैं गैसेज जो होती हैं वो एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल से नेजल कैविटी, फिर इंटरनल नॉस्ट्रिल, ठीक है, फिर फेरिंग्स जाता है, फिर लैरिंग्स जाता है, फिर ट्रेकिया जाता है, primary bronchus, secondary, tertiary bronchus, terminal bronchus, respiratory, इस तरह से लास्ट तक जो जाता है वो जाता है कहाँ पर? हमारी एल्वियोली की तरफ, यानी कुपिका तक वो जाता है। इतना क्लियर हो गया? ओके, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग। कितनी प्रतिशत CO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है वो ब्लड में बाइकार्बोनेट के फॉर्म में बहती है, यानी जो ट्रांसपोर्ट होती है CO2 वो बाइकार्बोनेट के फॉर्म में कितनी परसेंट ट्रांसपोर्ट होती है या उसका परिवहन होता है। हमको पता है एनसीईआरटी के अंदर भी लाइन दे रखा है कि मैक्सिमम जो CO2 का ट्रांसपोर्टेशन होता है वो बाइकार्बोनेट के फॉर्म में होता है। तो कितना परसेंट होता है बेटा याद रखना, 70% CO2 का ट्रांसपोर्टेशन जो होता है वो बाइकार्बोनेट के फॉर्म में होता है। क्लियर है इतना? नेक्स्ट क्वेश्चन की बेटा हम लोग बात करें तो श्वसन की प्रक्रिया किससे संबंधित है? रेस्पिरेशन, मोस्टली रेस्पिरेशन जो होता है वो क्यों होता है हमारी बॉडी के अंदर, क्यों जरूरी है? देखो बेटा, जैसे हम लोग ब्रीदिंग करते हैं, सांस को अंदर लेते हैं, हवा अंदर जाती है, उसके अंदर ऑक्सीजन होती है। ऑक्सीजन कहाँ पे मिक्स हो जाती है? ब्लड के अंदर मिक्स हो जाती है। क्यों? क्योंकि ब्लड के अंदर प्रेजेंट होता है हीमोग्लोबिन, और एक हीमोग्लोबिन चार ऑक्सीजन मॉलिक्यूल को बाइंड करता है। क्लियर है? चार ऑक्सीजन मॉलिक्यूल बाइंड करने के बाद में हीमोग्लोबिन कहाँ पे जाता है? सेल के पास जाता है, कोशिकाओं के पास जाता है। कोशिका के अंदर इंटर होता है क्या? ऑक्सीजन इंटर हो गया कोशिका के अंदर। अब कोशिका के अंदर प्रेजेंट है बेटा जी ग्लूकोज। क्या प्रेजेंट है? ग्लूकोज प्रेजेंट है। ये जो ग्लूकोज होता है वो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ब्रेक होता है, यानी कि टूटता है। ठीक है, ग्लूकोज का जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होता है वो होता है C six H twelve O six. Clear है? C six H twelve O six glucose का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होता है। ये ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ब्रेक होता है, टूटता है, जिससे क्या बनती है? CO2 बनती है, साथ में H2 बनती है। और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज होती है वो क्या बनती है? इसमें एनर्जी बनती है।
एनर्जी। और एनर्जी जो होती है वो एटीपी के फॉर्म में बनती है, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट के रूप में बनती है, जिसको हम लोग एनर्जी करेंसी बोलते हैं, ठीक है, ऊर्जा मुद्रा हम लोग बोलते हैं। तो श्वसन की प्रक्रिया किससे संबंधित है? क्योंकि हमको क्या चाहिए काम करने के लिए, एनर्जी चाहिए। तो श्वसन की प्रक्रिया किससे संबंधित है? याद रखना, ऊर्जा की विमुक्ति, यानी कि जो रिलीज होना, ऊर्जा रिलीज होना, उससे ये संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, न्यूमोटैक्सिक सेंटर हमारे ब्रेन में कहाँ पर प्रेजेंट होता है? तो न्यूमोटैक्सिक सेंटर जो होता है वो पॉन्स वेरियोली या फिर नॉर्मली हम लोग बात करें पॉन्स के अंदर प्रेजेंट होता है। क्लियर इतना? एक आता है वॉमिटिंग सेंटर, उल्टी वाला, कि वॉमिटिंग सेंटर कहाँ प्रेजेंट होता है? वो प्रेजेंट होता है मेडुला ऑब्लोंगेटा के अंदर, तो ये भी आप लोग याद रख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, अंतःश्वसन। अंतःश्वसन का मतलब होता है इनहेलेशन, हवा को अंदर लेना, वायु को अंदर लेना, ठीक है। तो उस वक्त डायफ्राम, यहां पर डायग्राम नहीं है, ये डायाफ्राम है, है ना, डायफ्राम की पेशियां। अब देखो नॉर्मल सी बात करते हैं, डायफ्राम जो होता है वो रिलीज यानी कि रिलैक्स पोजीशन के अंदर होता है, डोम शेप, गुंबद आकार का होता है, है ना। ये अभी रिलैक्स पोजीशन के अंदर है एकदम, ठीक है, नॉर्मल स्थिति में है। जैसे ही इसके अंदर संकुचन होता है तो ये कैसा हो जाता है, ये फ्लैट हो जाता है, चपटा हो जाता है। जैसे ही इसमें संकुचन होगा ये नीचे की तरफ मूव करेगा और ये फ्लैट हो जाता है। तो जो हमारा केविटी वाला पोर्शन होता है, यानी हमारा जो लंग्स वाला पोर्शन होता है, उसका वॉल्यूम, वॉल्यूम क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। वॉल्यूम बढ़ जाएगा, आपको पता है मोस्टली आपको तो वॉल्यूम बढ़ गया तो यहां पर क्या हो जाएगा, दाब कम हो गया। तो बाहर दाब ज्यादा है वायुमंडल के अंदर, अंदर दाब कम है, तो हवा कहां से कहां जाएगी, बाहर से अंदर की तरफ जाती है, ज्यादा दाब से कम दाब की तरफ मूव होती है। तो अंतःश्वसन हो गया ना, अंतःश्वसन के दौरान क्या होता है, वायु का अंदर जाना। ओके, तो क्या हो रहा है डायफ्राम की पेशियों के अंदर, डायफ्राम की पेशियां जो होती है वो संकुचित होती है, यानी कि सिकुड़ती है। क्लियर हुआ इतना? नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। फेफड़ों में कुपिकाएं बहुत अधिक संख्या में होती है। अभी हमने देखा था कि एल्वियोलस का नंबर जो होते हैं वो 300 ऑलमोस्ट मिलियंस होती है, ठीक है, 300 मिलियंस तक होती है। तो इतनी ज़्यादा संख्या में होना क्यों जरूरी है, किसके लिए जरूरी है? देखो जितनी ज़्यादा संख्या में कुपिकाएं होती है, आपको पता है कुपिकाएं राउंड शेप होती है, ठीक है, गोलाकार होती है, उतनी ही ज़्यादा वहां पर सरफेस एरिया बढ़ जाता है, उतना ही ज़्यादा क्या हो जाएगा, सरफेस एरिया बढ़ जाता है। और जितना ज़्यादा सरफेस एरिया बढ़ेगा, डिफ्यूजन जो होता है, विसरण जो होता है, उसके लिए उतनी ही ज़्यादा सतह वहाँ पर प्रोवाइड हो जाती है। और आपको पता है एक्सचेंज ऑफ गैसेज जो होती है वो डिफ्यूजन के थ्रू ही होती है, विसरण के द्वारा ही होती है। अधिक सांद्रता से किसी गैस का निम्न सांद्रता के तरफ जाना विदाउट यहाँ पर एनर्जी कंज्यूम हुए, तो विसरण के लिए अधिक सतह वहाँ पर मिल जाती।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बेटा हम लोग बात करें तो फुफ्फुस आवरण यानी जो हमारे लंग्स का आवरण होता है, ठीक है, पल्मोनरी जो आवरण होता है उसमें सूजन आने के कारण सीने में तेज दर्द होता है। सीने में क्या होता है? तेज दर्द होता है। तो ये कौन से रोग से संबंधित है? तो याद रखना प्लूरेसी नाम का एक डिजीज होता है जिसके कारण फुफ्फुस आवरण के अंदर सूजन आ जाता है, ठीक है, क्योंकि वहां पर जो प्लूरल फ्लूइड होता है, प्लूरल द्रव जो होता है उसकी मात्रा बढ़ जाती है, जिससे उस आवरण के अंदर स्वेलिंग यानी कि सूजन आ जाता है, जिससे चेस्ट में पेन होता है। तो उस डिजीज को हम लोग क्या बोलते हैं? प्लूरेसी हम लोग बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के बेटा हम लोग बात करें तो मनुष्य के फेफड़ों में ज्वारीय वायु कौन सी होती है? ज्वारीय वायु जिसको हम लोग टीवी बोलते हैं, टाइडल वॉल्यूम हम लोग बोलते हैं। ये वो वॉल्यूम होता है जो नॉर्मल यानी कि सामान्य स्थिति के अंदर हम लोग जब अंदर लेते हैं या हो सकता है उसी को बाहर निकालते हैं, तो वो जो वायु का वॉल्यूम होता है उसको हम लोग बोलते हैं ज्वारीय वायु यानी कि टाइडल वॉल्यूम हम लोग बोलते हैं। कौन कौन सी होती है? देखो श्वसन में ली जाने वाली हो सकता है या फिर हो सकता है बाहर निकाली जाने वाली सामान्य वायु। नॉर्मल स्थिति की बात करें, यहाँ पर फोर्सफुली हम लोग ब्रीदिंग नहीं कर रहे। इसका अगर वॉल्यूम की बात करें, इसका आयतन की बात करें तो वो होता है 500 ml air होता है, 500 ml वायु की मात्रा ये होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बेटा हम लोग बात करें तो खरगोश में सवातन दर, सवातन दर होता है ब्रीदिंग रेट, ब्रीदिंग रेट। तो रैबिट यानी खरगोश के अंदर जो ब्रीदिंग रेट होती है उसके नंबर आपको याद रखना 36 टू 38 ब्रीद पर मिनट, 36 से 38 ब्रीद पर मिनट खरगोश के अंदर सवातन दर्द दर प्रेजेंट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बेटा हम लोग बात करें तो ऑक्सीजन एवं CO2 के सही परिवहन के लिए रक्त होना चाहिए। अब यहां पर पूछा है ब्लड का पीएच, और पीएच के बारे में हमको पता है कि ब्लड की जो पीएच होती है वो कितनी होती है, 7.35 टू 7.45। एवरेज की माने तो 7.4 हम लोग इसको पढ़ते हैं। हमको पता है 7 तक तो कैसी होती है, न्यूट्रल होती है, इससे बिलो जाएंगे तो कैसी होती है, अम्लीय होती है, और इससे अगर ज्यादा जाएंगे तो कैसी होती है, क्षारीय होती है, राइट। कैसी होती है, बेसिक होती है। अब देखो 7.4 है यानी 7 से हल्का सा ज्यादा है, हल्का सा ज्यादा, तो ये कैसा हो जाएगा, हल्का सा क्षारीय होना आवश्यक है, जिससे ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसपोर्टेशन इजीली हो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन की बेटा हम लोग बात करें तो एम्फाइसेमा एक अवस्था है जिसमें एक्चुअली क्या होता है, देखो एम्फाइसेमा के अंदर जो बहुत ज़्यादा स्मोकिंग करने वाले पर्सन होते हैं उनके अंदर ये नॉर्मल डिजीज हो जाती है, जिससे होता क्या है, एल्वियोलीज की जो सरफेस होती है वो कम होती जाती है, क्योंकि एल्वियोलीज की जो सतह होती है वो बैन होती जाती है और उनकी संख्या कम हो जाती है, जिससे होता क्या है कि जो रेस्पिरेटरी मेम्ब्रेन थी, जो श्वसन झिल्ली थी, जहां से विसरण की प्रक्रिया हो रही थी, अधिक सांद्रता से निम्न सांद्रता की तरफ गैसों का आदान प्रदान जो हो रहा था वो कंप्लीटली नहीं हो पाता। तो याद रखना कुपिका को पृथक करने वाली जो भित्ति होती है वो टूट जाती है, है ना, उसकी जो लेयर होती है वो ब्रेक हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो ऑक्सीजन का हीमोग्लोबिन के साथ मिलना क्या कहलाता है? उसको हम लोग बोलते हैं ऑक्सीजनीकरण। यह काफी बार मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता भी रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो ट्रेकिया के चिपकने को कौन रोकता है? हमारी जो ट्रेकिया होती है, जब हम लोग सांस को बाहर छोड़ते हैं तो उसके चिपकने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो इसको चिपकने से कौन रोकते हैं बेटा? याद रखना यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं हाइलिन कार्टिलेज के छल्ले यानी रिंग्स पाई जाती है, जो कि डोर्सल साइड यानी कि पृष्ठ सतह के अंदर इनकम्प्लीट होती है, अधूरी होती है। कई बार क्वेश्चन आता है कि जो सी आकार के छल्ले होते हैं वो कौन सी सतह पर अधूरे होते हैं, तो याद रखना पीछे यानी डोर्सल साइड के अंदर वो अधूरे होते हैं। क्लियर हो गया? तो उपास्थि छल्ले यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं, जिनकी संख्या जो होती है वो 16 से 20 छल्ले प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो मानव में फेफड़ों का आवरण है। आवरण की बात करें, जो लंग्स के अंदर बाहर की तरफ जो आवरण लगा होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? उसको हम लोग बोलते हैं फुसफुस झिल्ली। जो पल्मोनरी टर्म्स आता है वो लंग्स के लिए ही आता है, तो आपको याद रखना होगा, फुसफुस झिल्ली हम लोग बोलते हैं इसको। क्लियर इतना?
ध्यान से समझना, वह संरचना जो श्वसन मार्ग में भोजन के प्रवेश को रोकती है। देखो बेटा जी, ऑलरेडी हम लोगों ने ये चीज पढ़ भी रखा है, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। अगर बात करें हम लोग स्ट्रक्चर की बात करें, डायग्राम पे ना जाइए, समझ लीजिए, ठीक है। ओके, ध्यान से देखना। देखो ये हमारा होता है श्वसन मार्ग, ठीक है, और ये होता है हमारा भोजन का मार्ग। अब यहां पर प्रेजेंट होता है कॉमन पाथ, जिसके अंदर वायु व भोजन दोनों का सामान्य पाथ होता है, राइट। वायु व भोजन दोनों का कॉमन पाथ होता है, इसको हम लोग बोलते हैं फेरिंग्स। क्या बोलते हैं इसको हम लोग? फेरिंग्स बोलते हैं। इसके आगे आगे की तरफ तो लगी होती है बेटा जी श्वास नली, और पीछे की साइड लगी होती है इसोफेगस, जिसको हम लोग बोलते हैं फूड पाइप, यानी भोजन की नली, भोजन की नली, इसोफेगस जिसको बोलते हैं। अब देखो यहां से खाना जब हम लोग निगलते हैं तो ये खाना इस श्वास नली में ना जा पाए, खाने को कहां जाना चाहिए? इस फूड पाइप के अंदर जाना चाहिए। तो श्वास नली के ऊपर लगा होता है एक ढक्कन जैसी स्ट्रक्चर, एक कप लाइक स्ट्रक्चर लगी होती है। इस स्ट्रक्चर को हम लोग बोलते हैं एपिग्लॉटिस।
एपिग्लॉटिस बेटा हम लोग बोलते हैं, राइट। और यही जो एपिग्लॉटिस होता है, ध्यान से देखना, जैसे ही भोजन इसके ऊपर आता है तो ये इस श्वास नली को बंद कर देता है, जहां से भोजन स्लिप होके कहां पे आ जाता है, फिसल के इस फूड पाइप के अंदर आ जाता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? एपिग्लॉटिस राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बेटा बात करें तो मानव में गैसीय विनिमय यानी कि एक्सचेंज ऑफ गैसेस कहाँ होता है? देखो मानव के अंदर एक्सचेंज ऑफ गैसेस जो होता है काफी जगह पे होता है, जैसे मैं आपको बताता हूं एल्वियोली के अंदर होता है, एल्वियोली और जो ब्लड कैपिलरीज होती है उन दोनों के मध्य होता है। उसके बाद आपको पता है टिश्यू, टिश्यू फ्लूइड और वहां पर जो ब्लड कैपिलरीज होती है वहां पर भी गैसेस एक्सचेंज होता है, क्योंकि जो ऑक्सीजन एल्वियोली से हीमोग्लोबिन लेके जाता है वो उत्तकों तक लेके जाता है, जहां पर उत्तक मान लो, जहां पर कोशिका मान लो, जहां पर ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है, राइट, तो उस जगह पर भी तो गैसों का आदान प्रदान होता ही है। तो श्वास नली की बात करें तो यहां पर तो नहीं होता है, प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी ब्रोंकस में भी नहीं होता है, एल्वियोलीज के अंदर होता है बेटा, याद रखना इस चीज को। क्लियर इतना? नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, काफी अच्छा क्वेश्चन है, फोकस करते हुए अच्छे से कवर अप करते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हमको दो स्टेटमेंट यहां पर दे रखा है, दोनों को ध्यान से पढ़ना। मानव शरीर में अधिकांश ऑक्सीजन का परिवहन रक्त में उपस्थित प्लाज्मा। अब आपको दिमाग लगाइए कि ब्लड में प्रेजेंट जो प्लाज्मा होता है, क्या उसके द्वारा ऑक्सीजन का मैक्सिमम ट्रांसपोर्टेशन होता है? नहीं। मैक्सिमम ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन जो होता है वो किसके द्वारा होता है बेटा जी? हीमोग्लोबिन के द्वारा होता है। 97% ऑक्सीजन का परिवहन जो होता है वो हीमोग्लोबिन के द्वारा होता है। तो ये स्टेटमेंट तो हो गया बेटा जी गलत। नेक्स्ट स्टेटमेंट की बात करें तो मानव शरीर में अधिकांश CO2 का परिवहन डब्ल्यूबीसी के द्वारा होता है। गलत बात है। अधिकांश CO2 का परिवहन बेटा डब्ल्यूबीसी के द्वारा नहीं होता, ये प्लाज्मा में घुलनशील बाइकार्बोनेट के थ्रू होता है। किसके द्वारा होता है? बाइकार्बोनेट के द्वारा होता है। तो ये स्टेटमेंट भी कैसा हो गया? गलत हो गया। तो राइट आंसर क्या आ जाएगा इसका? डी ऑप्शन राइट आंसर इसका आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो एक हीमोग्लोबिन का अणु कितने ऑक्सीजन अणु का परिवहन यानी कि वहन करता है? तो बेटा याद रखना, एक हीमोग्लोबिन जो होता है उसके अंदर चार फेरस आयन प्रेजेंट होते हैं, चार फेरस आयन प्रेजेंट होते हैं और ईच यानी कि हर एक फेरस आयन जो होता है वो एक ऑक्सीजन का परिवहन करता है। तो इस दौरान याद रखना चार फेरस आयन है तो कितने ऑक्सीजन का परिवहन करता है? चार ऑक्सीजन अणु का परिवहन करता है।
क्लियर है? चार ऑक्सीजन अणु का परिवहन करता है। तो एक हीमोग्लोबिन कितने ऑक्सीजन अणुओं का परिवहन करेगा? चार ऑक्सीजन अणुओं का परिवहन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो श्वसन के दौरान अधिकतम मात्रा में कौन सी गैस छोड़ी जाती है? अच्छा क्वेश्चन है और काफी बच्चे यहाँ पर CO2 को टिक करते हैं, लेकिन वो गलत है। देखो बेटा, एनवायरनमेंट के अंदर 78% प्रेजेंट होती है नाइट्रोजन गैस। क्लियर है? जब हम लोग ब्रीदिंग करते हैं तो अंदर नाइट्रोजन गैस भी बहुत ज्यादा जाएगी, ज्यादा जाएगी ना नाइट्रोजन गैस। वो बात अलग है कि हमारे ब्लड के अंदर मिक्स नहीं हो पाती, क्योंकि इसकी जो बॉन्डिंग होती है वो कम होती है, ऑक्सीजन की बॉन्डिंग थोड़ी ज़्यादा होती है हीमोग्लोबिन के साथ में, जिससे क्या होता है, हीमोग्लोबिन के साथ ऑक्सीजन बाइंड हो जाता है। तो 78% हम लोग नाइट्रोजन को भी ले रहे हैं और जब बाहर गैस को निकालते हैं यानी कि वायु को बाहर छोड़ते हैं तो ऑब्वियस सी बात है जो हमने अंदर लिया है नाइट्रोजन गैस वो बाहर भी तो छोड़ेंगे, ब्लड में तो मिक्स होता नहीं है। तो जितनी ज़्यादा हम नाइट्रोजन गैस ले रहे हैं उस हिसाब से उतनी ही ज़्यादा नाइट्रोजन गैस हम लोग एनवायरनमेंट में वापस रिलीज कर देते हैं, क्योंकि वो ब्लड में मिक्स नहीं होती। तो क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है, नाइट्रोजन जो होता है वो मैक्सिमम गैस हम लोग वापस से बाहर रिलीज कर देते हैं। क्लियर हुआ इतना? नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो आरबीसी के हीमोग्लोबिन द्वारा कितने प्रतिशत ऑक्सीजन का परिवहन किया जाता है आरबीसी के द्वारा? क्योंकि आरबीसी सतह पर प्रेजेंट क्या होती है, हीमोग्लोबिन प्रेजेंट होती है। क्लियर है? ओके, देखो बेटा आरबीसी खुद मिलियंस में है, कितना है, 5 से 5.5 मिलियन पर एमएम क्यूब। क्लियर है? अब एक आरबीसी की बात करते हैं तो एक आरबीसी के ऊपर एवरेज अगर मैं बताता हूं ऑलमोस्ट 270 मिलियन, 270 मिलियन हीमोग्लोबिन प्रेजेंट होते हैं। बिल्कुल शॉक होने वाली बात है, खुद आरबीसी मिलियंस में है और हर एक आरबीसी के ऊपर 270 मिलियन हीमोग्लोबिन के अणु पाए जाते हैं। क्लियर है? और एक हीमोग्लोबिन आपको पता है 4 ऑक्सीजन अणुओं का परिवहन करता है, तो काफी ज्यादा मात्रा के अंदर ऑक्सीजन का जो परिवहन होता है वो कौन करता है, हीमोग्लोबिन करता है। तो मैंने आपको बताया भी कि 97% ऑक्सीजन का परिवहन होता है हमारे बॉडी के अंदर, वो किसके द्वारा होता है, हीमोग्लोबिन के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो हीमोग्लोबिन के द्वारा परिवहित ऑक्सीजन की प्रतिशत मात्रा, ये वही रिपीट हो गया 97%। कौन हीमोग्लोबिन के साथ में स्थायी यौगिक बनाता है, ठीक है, स्थायी यानी कि जो स्टेबल कंपाउंड बनाता है उसके बाद वो ब्रेक नहीं होता है, उसकी ये बात कर रहा है। देखो वैसे तो हीमोग्लोबिन के साथ में O2 भी जुड़ता है, CO2 भी जुड़ जाता है और कार्बन मोनोऑक्साइड भी जुड़ जाता है, लेकिन तीनों में से जो परमानेंट प्रोडक्ट बनाता है वो है कार्बन मोनोऑक्साइड। क्या होता है? कार्बन मोनोऑक्साइड। सीओ यानी कार्बन मोनोऑक्साइड की जो बंधन क्षमता होती है वो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड से ज्यादा होती है, हीमोग्लोबिन के साथ में बात करें। उसके बाद होती है ऑक्सीजन की, और सबसे कम होती है CO2 की बंधन क्षमता। ठीक है, ओके। तो कार्बन मोनोऑक्साइड हीमोग्लोबिन के साथ में परमानेंट जुड़ जाता है, यानी स्थायी यौगिक बनाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। कार्बनिक एनहाइड्रेज ये एक एंजाइम है, ये कहां पर पाया जाता है? देखो बेटा, जब हीमोग्लोबिन के साथ में ऑक्सीजन जुड़ता है तो कौन से एंजाइम की उपस्थिति में जुड़ता है? कार्बनिक एनहाइड्रेज एंजाइम की प्रेजेंस में जुड़ता है। तो हीमोग्लोबिन के साथ में ऑक्सीजन कहां पर जुड़ता है यार? आरबीसी के ऊपर जुड़ता है। तो ये एंजाइम भी कहां पाया जाएगा? आरबीसी के ऊपर पाया जाएगा, ऑब्वियस सी बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अधिकांश CO2 रक्त में किस रूप में परिवहित की जाती है? मैक्सिमम जो CO2 होता है वो किस फॉर्म के अंदर, ब्लड के अंदर ट्रांसपोर्ट होती है? ओके, तो CO2 जो होती है वो मैक्सिमम याद रखना बाइकार्बोनेट के फॉर्म में ट्रांसपोर्ट होती है, परिवहनित होती है। इतना क्लियर हो गया। ऑलमोस्ट 70% CO2 जो होती है वो बाइकार्बोनेट की अवस्था में उसका परिवहन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो कशेरुकियों के रक्त में ऊतकों तक ऑक्सीजन कौन ले जाता है? ब्लड की बात करें तो ब्लड के अंदर ऊतकों तक, यानी ब्लड के थोड़ा, अ, थ्रू कहां पर, टिश्यू तक ऑक्सीजन कौन लेके जाता है? तो मैक्सिमम आपको पता है बेटा 97% ऑक्सीजन का परिवहन कौन करता है? ब्लड में प्रेजेंट आरबीसी करता है। और आरबीसी के ऊपर क्या प्रेजेंट होती है? हीमोग्लोबिन पाई जाती है। और हीमोग्लोबिन के साथ में आपको पता है एक हीमोग्लोबिन 4 ऑक्सीजन अणुओं का परिवहन करता है। क्लियर हो गया इतना? तो फोर्थ ऑप्शन इसका राइट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो कार्बन मोनोऑक्साइड ऑक्सीजन के परिवहन को बाधित करता है। अभी हमने बात की थी कि बेटा कार्बन मोनोऑक्साइड जिसको हम लोग सीओ बोलते हैं, इसकी बंधन क्षमता जो होती है हीमोग्लोबिन के साथ में वो ऑक्सीजन से भी ज्यादा होती है। एक बार अगर कार्बन मोनोऑक्साइड हीमोग्लोबिन के साथ में जुड़ जाता है तो ये स्थायी यौगिक बनाता है, राइट, स्थायी यौगिक बनाता है। और ये स्थायी यौगिक फिर आपको पता है टूटता नहीं है, ये रिवर्सिबल नहीं होता, ये इरिवर्सिबल होता है। यानी एक बार जब हीमोग्लोबिन के साथ में कार्बन मोनोऑक्साइड जुड़ जाता है तो वो हीमोग्लोबिन अब किसी काम का नहीं रहा। तो याद रखना हीमोग्लोबिन के साथ में ये स्थायी यौगिक बनाता है जिससे ये ऑक्सीजन को फिर जुड़ने नहीं देता, राइट।
नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग बात करते हैं। निम्नलिखित में से कौन से श्वसन विकार में, यानी ऐसी कौन सी रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर है जिसके द्वारा वायु कुपिका यानी कि जो एल्वियोली की वॉल होती है, भित्ति जो होती है, वो नष्ट हो जाती है, जिससे जो गैसीय विनिमय की सतह होती है, रेस्पिरेटरी जो मेम्ब्रेन होती है, वो घट जाती है। तो कौन सी डिजीज के अंदर ऐसा होता है? आपको पता है एम्फाइसीमा के अंदर ऐसा होता है, जिसको हिंदी में बोलते हैं वात स्फीति, राइट। जैसे स्मोकिंग वगैरह हो गया, इनके दौरान क्या होता है, जो एल्वियोलीज के नंबर होते हैं वो कम होते जाते हैं, या ऐसे बोले कि उनकी जो सतह होती है वो क्षतिग्रस्त होती जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग बात करें तो निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हीमोग्लोबिन के साथ ऑक्सीजन का संयोजन एक उत्क्रमणीय अभिक्रिया है। बिल्कुल, क्योंकि हीमोग्लोबिन के साथ में बेटा जी ऑक्सीजन जुड़ता है, ठीक है, और ये ऑक्सीजन जुड़ने के बाद में कहां पर लेके जाता है, ये टिश्यू के पास लेके जाता है, वहां से ऑक्सीजन रिलीज कर देता है, वापस हीमोग्लोबिन कहां पे आ जाता है, नया ऑक्सीजन को बाइंड करने के लिए आ जाता है एल्वियोली के पास। तो बेटा ये एक प्रकार की रिवर्सिबल अभिक्रिया होती है। ये पहला स्टेटमेंट तो सही है। सेकंड बात करते हैं, प्रत्येक हीमोग्लोबिन अणु अधिकतम दो ऑक्सीजन अणुओं को संयोजित हो जाता है, दो ऑक्सीजन अणुओं के साथ में। गलत बात है। कितने ऑक्सीजन के साथ में ये बंधन बनाता है, चार ऑक्सीजन मॉलिक्यूल के साथ में ये बाइंड होता है। तो ये स्टेटमेंट हो गया गलत, फर्स्ट वाला है सही। तो केवल फर्स्ट जो है वही उपरोक्त में से कौन से कथन सही नहीं है, यानी गलत पूछा है, कौन से कथन सही नहीं है। तो याद रखना केवल सेकंड वाला सही नहीं है, फर्स्ट वाला तो सही है। क्लियर हो गया, कौन सा कथन सही नहीं है, हमको ये गलत पूछा है, तो सेकंड वाला जो है कथन वो गलत है। तो सेकंड ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बेटा बात करते हैं, किसके घटने पर ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन वक्र दाईं तरफ खिसक जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टामा कर लेना बेटा। याद रखना जब हमारे ब्लड के अंदर पीएच घट जाती है तो उस दौरान क्या होता है, ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन जो कर्व होता है वो राइट साइड शिफ्ट हो जाता है। किधर होता है वो, राइट साइड शिफ्ट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बेटा बात करते हैं, श्वसन केंद्र कहां स्थित होता है। समझना बेटा, एक होता है न्यूमोटॉक्सिक सेंटर जो पॉन्स के अंदर स्थित होता है, लास्ट लेक्चर में हमने देखा था श्वसन केंद्र, और एक होता है वॉमिटिंग केंद्र, वमन केंद्र जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं। ये दोनों ही जो सेंटर होते हैं वो मेडुला ऑब्लोंगेटा के अंदर प्रेजेंट होता है। इंपॉर्टेंट है याद रखना, वॉमिटिंग सेंटर भी याद रखना जिसको हम लोग वमन केंद्र बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो अधिक ऊंचाई पर मानव रक्त में आरबीसी की बात करते हैं। जैसे जैसे हम लोग हिल सेक्शन में जाते हैं, ऊंचाई की तरफ जाते हैं, वहां पर ऑक्सीजन की मात्रा कम होती जाती है। बट हमारे शरीर के अंदर तो ऑक्सीजन चाहिए क्योंकि हम लोग काम कर रहे होते हैं, जा रहे होते हैं, ऊपर चढ़ाई कर रहे होते हैं। तो जैसे ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है तो हमारा शरीर क्या करता है, आरबीसी के नंबर को इंक्रीज कर देता है।
जैसे आरबीसी के नंबर बढ़ जाते हैं तो आपको पता है जितनी कुछ भी ऑक्सीजन मिल रही होती है वो कंप्लीट ऑक्सीजन हमारा बॉडी उसको यूटिलाइज कर लेता है, क्योंकि आरबीसी के नंबर ज्यादा है। और तो आरबीसी बढ़ेगा तो ऑब्वियस सी बात है हीमोग्लोबिन की काउंटिंग भी बढ़ेगी, जिससे जितनी भी ऑक्सीजन जा रही है हमारे शरीर में वो कंप्लीटली हीमोग्लोबिन के साथ में बाइंड हो सके, मैक्सिमम में बाइंड हो सके, राइट। तो जैसे हम लोग अधिक ऊंचाई पर जाते हैं तो आरबीसी के जो नंबर होते हैं वो संख्या होती है वो बढ़ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करिए, ये भी इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क कर लेना। एक ग्राम, एक ग्राम हीमोग्लोबिन में उपस्थित ऑक्सीजन का मान कितना होता है? बेटा याद रखना ये होता है 1.34 एम एल। स्टार मार्क कर लेना, डायरेक्टली इसको याद रखना कि एक ग्राम, एक ग्राम हीमोग्लोबिन में ऑक्सीजन का मान होता है 1.34 एम एल होता है। और आपको पता है नॉर्मल मनुष्य के अंदर बात करें तो 12 से 16 ग्राम पर 100 एम एल के अंदर हीमोग्लोबिन की मात्रा होती है, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग बात करते हैं। यदि ब्लड में CO2 की मात्रा बढ़ जाए तो श्वास यानी जो ब्रीदिंग रेट होती है उस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा? यार ब्लड में अगर CO2 की मात्रा बढ़ जाएगी तो हम क्या करेंगे? CO2 को बाहर निकालने के लिए क्या करेंगे? ज्यादा यानी जो ब्रीदिंग होती है उसको तीव्र कर देंगे, फास्ट करेंगे। तो जैसे तीव्र करेंगे तो ऑक्सीजन अंदर ज्यादा जाएगी और CO2 जो अंदर ज्यादा बन रही है वो कहां पर आ जाएगी? एनवायरमेंट में आ जाएगी। तो जो ब्रीदिंग होती है, श्वास जो होता है वो बढ़ जाता है, हम गहरी गहरी सांस लेते हैं और जल्दी जल्दी सांस लेते हैं, राइट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो लंग्स के ऊपर झिल्ली आवरण कहलाता है। फेफड़ों के बाहर की तरफ जो उसको प्रोटेक्शन का काम करता है, उसको बचाव का कार्य करता है, उस झिल्ली आवरण को क्या बोलते हैं हम लोग? प्लूरा बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा? प्लूरा। और यहां पर एक द्रव पाया जाता है जिसको हम लोग प्लूरल फ्लूइड बोलते हैं, जिसके अंदर अगर इस द्रव की मात्रा बढ़ जाती है तो एक डिजीज हो जाती है जिससे चेस्ट में पेन होता है। उस डिजीज को हम लोग बोलते हैं प्लूरेसी। क्या बोलते हैं उसको हम लोग? प्लूरेसी हम लोग बोलते हैं, राइट। तो 60 क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। I hope so कि आपको सारे क्वेश्चन कवर अप हो गए होंगे।